नमस्कार, स्पेशल स्टोरी देख रहे हैं आप और मैं आत्मजा आपके साथ। बिहार में बिजली का स्मार्ट मीटर लगाने को लेकर चोर मचाए शोर जैसी हालत हो गई है। बिजली का स्मार्ट मीटर या स्मार्ट चीटर, इस बात की चर्चा बिहार की सियासत में काफी तेज है। एक तरफ तेजस्वी यादव इसे चुनावी मुद्दा बना रहे हैं तो वहीं दूसरी तरफ बिहार के मुखिया इसे जानबूझकर फैलाया हुआ भ्रम बता रहे हैं। लेकिन बात यह है कि स्मार्ट मीटर लगाने का काम राजद और जदयू के अलायंस वाले कार्यकाल में ही हुआ था। ऐसे में सवाल उठता है कि क्या वाकई में लोगों को प्रीपेड मीटर से प्रॉब्लम्स हो रही हैं या जानबूझकर तेजस्वी लोगों को मिसलीड कर रहे हैं ताकि आने वाले विधानसभा चुनाव में उन्हें इसका फायदा हो। इसके बारे में हम आपको पूरी सच्चाई बताएंगे अपने इस स्पेशल स्टोरी में। स्मार्ट मीटर को जानबूझकर चुनावी मुद्दा बना रहे तेजस्वी यादव, लोगों को गुमराह करने की राजद कर रही बड़ी साजिश। आखिर 17 महीने के कार्यकाल में तेजस्वी ने क्यों नहीं उठाए सवाल? बिजली विभाग की ओर से राज्य भर में स्मार्ट मीटर लगाए जाने की मुहिम चलाई जा रही है तो राजद ने स्मार्ट मीटर के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। 1 अक्टूबर से पार्टी का स्मार्ट मीटर हटाओ राज्यव्यापी अभियान भी शुरू होने वाला है। इसी के बीच ऊर्जा विभाग की तरफ से राजद के प्रदेश अध्यक्ष के घर का बिजली बिल भी जारी किया गया, जिसमें उनके घर का बिल पहले के मुकाबले कम था। लेकिन तेजस्वी इस बात को कहते नहीं थक रहे कि मीटर लगने से बिल ज्यादा आ रहा है। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव विदेश दौरे पर पत्नी और बेटी के साथ दुबई में हैं। तेजस्वी ने वहीं से स्मार्ट मीटर का विरोध करने के लिए कार्यकर्ताओं को प्रोत्साहित किया। उन्होंने कहा है कि ये स्मार्ट मीटर नहीं बल्कि स्मार्ट चीटर है। तेजस्वी ने बताया कि 20 साल से राज्य सरकार ने 3 बार बिजली का मीटर बदला और मीटर का पैसा आम आदमी से वसूला जाता है। ये स्मार्ट मीटर नहीं बल्कि स्मार्ट चीटर है। लेकिन सच्चाई तो यह है कि राजद के कार्यकाल में ही स्मार्ट मीटर लगाया गया था। इसके अलावा अदानी को टेंडर भी उन्हीं के कार्यकाल में दिया गया। इसके बारे में आपको बताएंगे। लेकिन राज्य में प्रीपेड स्मार्ट मीटर को लेकर हो रही सियासत पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने क्या कहा है, पहले उसको जानते हैं। नीतीश कुमार ने कहा कि राज्य में स्मार्ट मीटर को लेकर भ्रम फैलाने का काम किया जा रहा है। उन्होंने आम लोगों से अपील भी करी है कि जो लोग दुष्प्रचार और अफवाह फैला रहे हैं उससे भ्रमित ना हो।
इतना ही नहीं, मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को इंस्ट्रक्शन भी दिया कि स्मार्ट मीटर को लेकर जहां प्रॉब्लम आ रही है उसका सॉल्यूशन जल्द से जल्द ढूंढने की कोशिश की जाए। मुख्यमंत्री ने ऊर्जा विभाग की उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक भी की। नीतीश कुमार ने कहा कि लोगों के बीच अभियान चलाकर स्मार्ट प्रीपेड मीटर के फायदे के बारे में बताएं। राज्य में प्रीपेड स्मार्ट मीटर को लेकर जारी सियासत के बीच मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि राज्य में स्मार्ट मीटर को लेकर भ्रम फैलाने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने आम लोगों से भी अपील करी कि जो लोग दुष्प्रचार या अफवाह फैला रहे हैं उनकी बातों में आने से बचें। लेकिन क्या वाकई में स्मार्ट मीटर को लेकर भ्रम फैलाया जा रहा है और एक ऐसा माहौल तैयार किया जा रहा है ताकि प्रीपेड मीटर को लेकर लोगों के बीच मिस इन्फॉर्मेशन जाए? देखिए, बिहार में असेंबली इलेक्शन होने वाले हैं, ऐसे में राजनीतिक पार्टियां जो है बेवजह भी मुद्दे को ढूंढने की कोशिश कर रही है, क्योंकि एक तरफ तो तेजस्वी यादव अपने 17 महीने के कार्यकाल का बखान करते नहीं थकते, लेकिन दूसरी तरफ उसी 17 महीने में तेजस्वी ने प्रीपेड मीटर जैसे मुद्दों पर चुप्पी साध रखी थी। उस समय भी प्रीपेड मीटर का काम चल रहा था, लेकिन उस वक्त तेजस्वी ने इसके खिलाफ कोई शिकायत नहीं करी। इधर शिकायत मिलने के बाद से ऊर्जा विभाग की तरफ से भी इसकी समीक्षा बैठक की गई, जहां की ऊर्जा विभाग ने राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह के घर का बिजली बिल भी सार्वजनिक किया, जिसमें यह दिखाया गया है कि पहले उनके घर का जो बिल था उसके कंपैरेटिवली अब उनका बिल कम आया है। वहीं स्मार्ट मीटर के मुद्दे पर अब सियासी बहस भी छिड़ गई। बीजेपी ने भी अब प्रतिक्रिया दिया है और तेजस्वी यादव पर निशाना साधा। डिप्टी सीएम विजय कुमार सिन्हा ने कहा है कि तेजस्वी यादव भ्रष्टाचार के हर पहलू को काफी अच्छे से समझते हैं, वे इसमें काफी अनुभव भी उनके पास है। उनके सत्ता में रहने के दौरान यह अभियान तेजी से चला था, उस समय आखिर तेजस्वी चुप क्यों थे? विजय कुमार सिन्हा ने कहा कि बिहार में बिजली चोरी रोकने के लिए स्मार्ट मीटर शुरू किए गए थे। जिस तरह प्रीपेड मोबाइल सेवाएं काम करती है, ठीक वैसे ही बिहार में स्मार्ट मीटर प्रीपेड तकनीक है। इसमें अगर कोई कमी है तो उसे रिपोर्ट करना यह प्रतिपक्ष की जिम्मेदारी बनती है। सरकार उस मुद्दे को गंभीरता से स्वीकार करेगी और सुधारेगी भी, लेकिन केवल आरोप लगाना काफी नहीं है। वहीं बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष दिलीप जायसवाल ने भी इस मामले पर प्रतिक्रिया दी और कहा कि तेजस्वी और राजद के लोग बेशर्म हैं। जब वो सत्ता में थे तो उस समय स्मार्ट मीटर नजर नहीं आया, सत्ता में रहते हैं तो सब कुछ भूल जाते हैं। वहीं मंगल पांडे ने भी इसको लेकर बयान दिया है और कहा है कि तेजस्वी को ट्वीट करने के अलावे कुछ नहीं आता। तेजस्वी यादव को बिहार की कोई चिंता नहीं है, ना ही वो यहाँ के मुद्दे को ठीक से समझते हैं। विकास के नाम से तो उन्हें चिढ़ है। सरकार किसी भी क्षेत्र में विकास का काम करती है तो उन्हें इसमें कमी नजर आने लगती है।
वहीं केंद्र सरकार ने बजट में बिहार के लिए 60,000 करोड़ रुपए दिए तो ये लोग उस पर भी गुस्सा हो गए थे और सदन में बहिष्कार किया था। इनका काम सिर्फ और सिर्फ ट्वीट करना है। तो ये तमाम बातें जो हैं वो भाजपा के नेताओं की तरफ से कही गई है। इतना ही नहीं, तेजस्वी यादव ने जो मीटर को चीटर बताया है, इसको लेकर अजय आलोक ने भी कहा है कि दूसरे को यह चीटर कहने से अच्छा है कि दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट में आकर अपना हिसाब पहले चुकता कर ले। उन्हें कोर्ट ने समन भेजा है, वो समन की चिंता करे, इसके बाद आंदोलन के लिए कोई प्लान बनाए। अब समझिए जरा, यह जो तमाम चीज है वो बिजली के मीटर को लेकर फिलहाल बिहार की सियासत में चल रही है। लेकिन सबसे गौर करने वाली बात यह है कि तेजस्वी जब से नीतीश कुमार से अलग हुए हैं, वह लगातार बिहार में मुद्दे की तलाश कर रहे हैं और वह भी ऐसे मुद्दे जिससे कि जनता डायरेक्ट अफेक्ट हो रही है। एक बार फिर से यह मीटर वाला मामला भी तेजस्वी के तरफ से उठाया जा रहा है, लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि क्या वाकई में लोग इस तरह की समस्याओं से जूझ रहे हैं या फिर सरकार को डिफेंड करने की इसके पीछे बड़ी साजिश है, ताकि आने वाले चुनाव में इसे चुनावी मुद्दा बनाया जाए और इससे अपनी रोटी सेकी जाए। तो देखिए, तेजस्वी यादव ने तो अपनी चाल चल दी है, लेकिन अब सरकार के लोग भी इससे निपटने के लिए पूरी तैयारियां कर रहे हैं। नीतीश कुमार ने भी बैठक की है और उन्होंने तो अब साफ जनता को भी एक मैसेज दे दिया है कि यह एक तरह से अफवाह है, आप इससे बचने की कोशिश करें। लेकिन आप लोगों को क्या वाकई में बिजली के स्मार्ट मीटर से कहीं भी किसी तरह की समस्याएं हो रही है, तो आप कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं, ताकि सरकार को या सरकार में जुड़े लोगों को भी इस बात की जानकारी हो कि सही में जमीनी स्तर पर भी लोग इस तरह की समस्याओं से जूझ रहे हैं या फिर यह बस एक साजिश है। तो आप अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें, वीडियो को शेयर करें और आज के इस स्पेशल स्टोरी में बस इतना ही। आगे की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहे कैपिटल टीवी बिहार। धन्यवाद।